नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. अंक ज्योतिष राशिफल 2022। अगर आपका भी जन्म किसी भी महीने के 9 तारीख, 18 तारीख या 27 तारीख को हुआ है तो ये प्रेडिक्शन आपके लिए है। चलिए जानते हैं 2022 में आपके व्यापार की स्थिति, आपके जॉब की स्थिति, आपके शिक्षा प्यार की स्थिति और साथ ही आपका स्वास्थ्य और धन की स्थिति कैसा रहेगा। तमाम बातें विस्तार से जारी है, अंत तक बने रहें। अंक 2022 जिसका अंक योग स्वयं 6 है, शुक्र का ये साल है यानी 2022, कुल योग 6 है और इस आधार पर इस एक शुभ अंक का जो स्वामी है वो शुक्र है। तो ज्योतिष में जो अंक 9 होता है, चूंकि 2022 का अंक 6 है, शुक्र का अंक है, लेकिन जो अंक 9 है उसका स्वामी मंगल ग्रह है। मंगल का मतलब होता है ऊर्जा, साहस, कॉन्फिडेंस और एकदम से एग्रेसिव। अंक 9 यानी किसी भी महीने की 9, 18, 27 तारीख जिसका जोड़ 9 है, स्वामी मंगल है। कठिन से कठिन कार्यों को एक जोश उत्साह के साथ संपूर्ण करने वाले अंक होते हैं 9। और अंक 6 2022 का यानी अंक जब शुक्र और मंगल मिल जाए तो क्या होगा ये पूरा साल। वैसे तो अंक 9 वाले बड़े ही व्यवहारिक होते हैं और हमेशा ही दूसरों की मदद करने वाले होते हैं, उत्साह से भरे होते हैं, अधिक सुकून मिलता है दोस्तों के साथ समय बिताकर और शिक्षा शोध के लिए भी आपके लिए ये साल अच्छा है। चलिए जानते हैं विस्तार से करियर के बारे में। देखिए, आपके स्वामी ग्रह जो हैं वो शुक्र हैं 2022 का और अंक 9 वाले का मंगल। तो आपका उत्साह और मेहनत व्यापार में सफलता दिलाएगा। कुछ नया करने का अवसर और जोश आपके जीवन में एक रंग भरेगा। आपका नाम, पद, प्रतिष्ठा, इनकम सब बढ़ेगा। पार्टनरशिप में काम करते हैं, सावधानी रखिएगा, जरूरत से ज़्यादा भरोसा कहीं भी अच्छा नहीं होता। तनाव और रिश्तों में खटास ना आ जाए, दूरियां ना आ जाए, इसका ध्यान रखिए। हालांकि जॉब करते हैं तो मन चाहे प्रमोशन वगैरह के योग हैं। यात्रा बढ़ेंगे, बॉस की नज़र में प्रशंसा चाहते हैं तो राजनीति बिल्कुल भी ना करें। धन की बात करते हैं तो देखिए, बचत पर आपको ध्यान देना होगा। साल की शुरुआत में किसी भी तरह का लेन देन तो बिल्कुल भी ना करें, वरना धन का नुकसान हो सकता है। अगर आप किसी कार्य के लिए कर्ज लेना चाहते हैं तो जुलाई तक आप क्लियर कर लें। अगर आप ज़मीन, प्रॉपर्टी, संपत्ति में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो बिना किसी के सलाह के मत आगे बढ़िएगा। अपनी इच्छाओं को पूरा कर पाएंगे इस वर्ष और अंत में पैतृक संपत्ति वगैरह से भी आपको लाभ होगा।
शेयर मार्केट वगैरह से भी लाभ दिखता है। हालांकि अगर आपके रिश्तों की बात करें तो हमेशा ही आप अपने के लिए कुछ भी करने को तैयार रहने वाले लोग होते हैं। अंक नौ वाले दोस्तों और ज़रूरतमंद के लिए हमेशा तैयार रहते हैं, जिनसे प्रेम करते हैं उनके साथ समय अच्छा बिताते हैं। अगर आप अकेले हैं या किसी से प्रेम करते हैं, अपने मन की बात बिना किसी झिझक के कह सकते हैं, आपका रिश्ता बेहतर होगा। वैवाहिक जीवन में मधुरता है, लेकिन क्रोध पर, वाणी पर काबू रखिए और जीवन साथी की भावनाओं को, उनकी परेशानियों को समझिए। अंक नौ, अगर हम आपके स्वास्थ्य की बात करें, थोड़ा सा पेट का ख्याल रखें और मौसमी बीमारियां वगैरह थोड़ा सा टेंशन देगी। वैसे कोई खास टेंशन नहीं है, लेकिन थोड़ा सा मानसिक तनाव भी है। तो साल के अंत में पेट और थोड़ा सा गुस्से की वजह से, जैसे ब्लड प्रेशर वगैरह ना हाई हो जाए, हार्ट की समस्या ना हो जाए, इसका ख्याल रखना है। योगा करें, हेल्दी एक खाना खाएं तो आपके लिए उत्तम रहेगा। कुल मिलाकर ये साल खुशियाँ ज़्यादा लेकर आया है, टेंशन कम। एंजॉय करें। हम आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव। धन्यवाद।